हे दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए दा होम मिनिस्टर को और बेल का बटन भी दबाईए ताकि आपको मेरे सारे लेटिस वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे हैं आज में आपके साथ चार बहुत ही ईजी और टेस्टी चट्नी की रेसिपी शेयर कर रहे हूं जिसे आप हर प्रकार के नाश्टी के साथ खा सकते हैं चाहे वो इड़ी दोस्ता हो या फिर पानी पूरी या फिर समोसे पकोड़े हूं तो पहले बनाते हैं आम कोकोनट चट्नी इसके लिए मने लिया है फुटाना दाल याने रोस्टेट चना दाल बाजार में आसानी से मिलती है नारियल चाहिए ये कच्चा नारियल लिया है मैंने थोड़ा सा अद्रक लिया है जस्ट फ्लेवर के लिए और तीन हरी मिर्च लिया है फ्रेश धनिया चाहिए हमें, नमक चाहिए, तड़के के लिए हमें चाहिए हींग, थोड़े सी करी पत्ता, सरसों के दाने और सूखी हुई लाल मिर्च, कुकिंग ओल चाहिए हमें, तो एक मिक्सिंग जार में हम सारी चीजों को आड़ कर लेंगे, नारी अल, फुटाना दा हरी मिर्च, धनिया, अद्रग, यह सारी चीजों को आड़ करना है, और इसे अब हम पीस लेंगे, यह देखिए, अब हम इसमें नमक आड़ करेंगे, और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, और इसका एकदम बारीक पीस सेयार करेंगे, और यह हमारी नारील चटनी कर दाल दाल लेते हैं, तो तड़का पैन को गरम करेंगे पहले, इसमें एक दो चमच तेल डालेंगे, और तेल जब थोड़ा गरम हो जाए तो इसमें सर्सों के दाने डालेंगे, सर्सों के दाने अच्छी तरह से फूटना चाहिए, फिर इसमें करी लीज और लाल मिर्ट लेंगे, एक पिंछ रहीं कपी आट करेंगे और इस थड़ीक डाल देंगे और यह हमारी नारिय चट्नी खाने के लिए बिल्कुल तेयार है, दूसरी चट्नी मुंगफली की, इसके लिए मैनने लिया है मुंगफली, एक कटोरी भरके, एक दो लेसन लिये, यह जस्ट और थोड़ी सी इमलीली है तड़की के लिए मैं यूज़ कर रही हूं सेसमी सीट्स याने तिल करी लीव्स सूखी हुई लाल मिर्च करी लीव्स ऑप्ष्णल है कोकिंग ओईल चाहिए हमें और नमक चाहिए सबसे पहले हमें मुम्फिली को भूनना है तो गैस पर हमें कड़ाई रखेंगे और उसमें मुम्फिली को भून लेंगे इसमें सूखी हुई लाल मिर्च भी आड़ कर लेंगे यह मैंने तीखी वाली लाल मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च मिक्स करी है और इसे भी थोड़ी दिर भून लेंगे मूंफली अच्छी तरह से भून चुकी है अब गैस को बंद कर लेंगे और इसे मैं एक मिक्सिंग चाल में निकाल लेती हूँ इसमें अब हम लैसन डालेंगे लैसन जस्ट फ्लेवर के लिए लेना है तो बहुत जादा लैसन नहीं चाहिए और इमली को भी टोड़ के डालेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे और इन सारी चीजों को हमें बारीक पीस लेना है यह देखे उसका क्रश तैयार हो गया इसमें आब थोड़ा सा पाणि रैड करें और इसे पीस लेंगे पानी बहुत जादा नहीं डालना यह थोड़ी गाडी चटनी बनती है पतली नहीं बनती है यह देखे उसके consistency ऐसी होनी चाहिए बहुत जादा पतली नहीं होना चाहिए यह थोड़ी ठीक रहेगी ताकि यह दो सब अगरे के साथ खा सके इसे भी एक बोल में निकाल लेते हैं यह देखिए कंसिस्टेंसी थोड़ा थिक है पानी का इस्तेमल बहुत जादा नहीं किया जस्ट पीसने के लिए किया है और इसमें भी अब होन तड़का देंगे तड़का पैन कॉम थोड़ा गरम कर लेते हैं उसमें एक प्जब मश्च तेल डालेंगे और तेल जब थोड़ा गरम हो जाए तो इसमें तिल के दाने डालेंगे जैसे तिल के दाने फूटने लगे उसमें सूखी हुई लाल मिर्श एड कीजिए और इस तड़के को अब हम चटनी में मिक्स कर लेंगे मैं इसमें करी पत्ता नहीं डाल रही हैं आप चाहें तो करी पत्ता भी आड़ कर सकते हैं और यह हमारी मुंफली की चटनी भी बनकर तैयार हो गए यह दोनों चटनी इडली दोसा उत्तपम के साथ तो बहुत ही स्वादिश लगती है ज़रूर बना के देखिए नेक्स चटनी है, स्पाइसी ग्रेन चटनी हरी चटनी के मैंने लिए फ्रेश हड धनिया आघी प्यास ली है आधा नीबु लिया है एक लेसं की कली लिये और चार-फाच हरी मिर्च लिய तीकी वाली हरी मिर्च है थोड़ा सा नमक चाहिए नीम्बू लिया है, एक लेसन की कली लिया है, और चार-पाँच हरी मिर्च लिया है, ये तीखी वाली हरी मिर्च है, थोड़ा सा नमक चाहिए, mixing jar में हमें इन सारी चीज़ों को add करना है तो धनिया ढलेंगे, प्यास को भी काटके डालेंगे हरी मिर्चा डालेंगे, लेसन मिलाएंगे इसमें और ये नीम्बू को भी नी चोड़ लेंगे थोड़ा था नमत मिलाएंगे और इन सारी चीजों का आमें बारिक पेस तैयार करना है ये देखिए मैंने इसे बारिक पीस लिया है जरूर पड़े तो आप थोड़ा सा पानी मिला के भी से पीस सकते हैं एक बोल में निकाल लेते हैं और ये हमारी स्पाइसी हरी चटनी बनकर तेयार है आप इसी चटनी से एक और वराइटी बना सकते हैं तो ये थोड़ी सी चटनी मैं अलग बोल में डाल रही हूं और इसमें थोड़ा सा दही एड़ कर रही हूं करिबन एक दो चमश दही डाला है और इसे मिक्स कर लीजिए ये दही वाली चट्नी आप जब भी समोसे, कचोरी, पकोड़े वगर बना रहे हैं तो उसके साथ बहुत स्वादिश लगती है दही लेकिन सर्व करने के थोड़ी देर पहले ही मिलाई है और ये लास्ट चट्नी हम इमली की बनाने वाले हैं मीठी चट्नी के लिए मैंने लिया है इमली का पानी तो मैंने एक कटोरी भरकर इमली का पानी लिया है और एक कटोरी भरकर गुड़ लिया है सुखे मसालों में मैंने आधा छोटा चमबच दिल के दाने, एक छोटा चमबच लाल मिर्च पाउडर और नमक लिया है गैस चालू करकर एक बरतन रखेंगे उस पर इसमें इमली का पानी और गुड़ को आड़ कर लेंगे इसे मिक्स करकर हमें थोड़ी देर पकाना है गुड़ अब लगबग पिगल चुका है इसमें अब सारी ड्राइ मसाले आड़ कर लेंगे और इसे मिक्स करकर थोड़ी देर और पका लिते हैं ये देखिए चट्नी में हुबाल आ चुका है और करीबन 2-3 मिट तक इसे पका लिया मैंने और चट्नी अब थोड़ी गाड़ी भी हो गी है गैस को बंद कर लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे तो हमारी ये तीखी और मीठी चट्नी बनकर फिलकुल देयार है इसे आप पानी पूरी के साथ खा सकते हैं और उसके लावा कई प्रकार के इंडियन स्नैक्स के साथ भी से सर्व कर सकते हैं आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताईए पसल आईए तो इसे लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजिए